टोप लिस्टेट में अपना नाम सुमार करवाने वाली मशूर अभी नेत्री रवीना टंडन आज किसी पहचान की महताज नहीं है ये एक मशूर एक्टरस के साथ साथ एक मोडल भी रह चुकी हैं ये उनवी नेत्रियों में से एक हैं जिन्होंने अपनी आदाव और एक्टिंग से लोगों की दिलों में राज किया पिर चाहे बात हो मोहरा फिल्म की या फिर खिलाडियों का खिलाडी की इन्होंने हर एक फिल्म में अपने किरदार को बख भी निभाया दोस्तों आप रवीना टंडन के बारे में तो सब को जानते होंगे पर किया आप जानते हैं कि इनकी बेटी कौन है, क्या करती है और कैसी दिखती है अगर आप भी रवीना टंडन की बेटी के बारे में जानना चाहते हैं तो बने रहे वीडियो में अंत तक अपनी एक्टिंग से दर्शुकों को अपना दिवाना बनाने वाली रभीना टंडन का जन 26 अक्टूबर 1974 को मुंबई में हुआ अगर बात करें इस दिलकश अधाकारे के अभीने करियर के बारे में तो इन्होंने मोडलिंग से अपने करियर की शुरुवात की साल 1991 की एक्टिंट फिल्म पत्थर की फूल से इन्होंने अपनी एक अलग पहचान बनाई इसके बाद से ही इन्होंने वालिवुड इंड़स्ट्री को कई सुपर हिट फिल्मों से नवाजा है जिन में लाडला, जिद्धी और दिलवाले जिसी सुपर हिट फिल्म में शामिल है रवीना टंडन साल 2003 से चिल्डरन्स फिल्म सोसाइटी ओफ इंडिया की चेयर परशन थी लेकिन साल 2005 में उन्होंने अपने पद से इस्तिपा दे दिया वहीं अगर बात करें इनकी बेटियों के बारे में तो इन्होंने साल 1995 में सिंगल मदर के रूप में अपनी बेहन की बेटियों को गोद लिया इनकी बेटियों का नाम पूजा और छाया टंडन है जो की दिखने में बेहदी गोर्जियस है इन्होंने खुबसूरती के मामले में अपनी मा यानिकी रविना टंडन को भी पीछे कर दिया है आज इन दोनों की शादी हो चुकी है और ये आज अपनी फैमली के साथ खुसी जीवन बिता रही है साल 2004 में रविना टंडन ने अनिल थदानी से शादी कर ली इस शादी से इन्हें दो बच्चे हैं जिनमें बेटी का नाम राशा और बेटे का नाम रणवीर थदानी है रवीना टंडन की अपनी बेटी राशा ने आज अपनी जिंदगी के 16 साल कम्प्लीट कर लिए हैं और ये दिखने में बेहदी खुबसूरत हैं और ये आज अपनी पढ़ाई कम्प्लीट कर रही है तो दोस्तो रवीना टंडन की बेटीों के बारे में आपकी क्या राय है आप हमें अपनी राय कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रू बताएं साथी वॉलिवोड इंडर्स्टी से जुड़ी ऐसी और मसालेदाल खबरों को जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें